करुणा करो कष्ट हरो ज्ञान दो भगवन।
हेलो एवरीवन, आज मैं आपको Dwarka Mor के पास ही पीपल चौक है, आप में से बहुत सारे लोगों को पता होगा पीपल चौक के बारे में। वहां पर एक बहुत ही फेमस मंदिर है जो कि शनि धाम के नाम से प्रसिद्ध है। ऐसे ही आप पीपल चौक के अंदर आप एंटर करेंगे, एंटर करते ही थोड़ा सा आप आगे आपको चलना है और राइट हैंड साइड पे ही आपको शनिदेव की बहुत बड़ी आपको प्रतिमा आपको देखने को मिल जाएगी। एंटर करते ही आपको मंदिर का मुख्य द्वार आपको देखने को मिल जाएगा और उसके थोड़ा साइड में ही आपको प्रसाद वगैरह जो भी आपको लेना हो, फूल वगैरह जो भी शनिदेव को आपको समर्पित करना हो, वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाएंगी। और हाँ, प्रसाद का रेट भी बहुत ही कम है, I think 20 rupees पर प्लेट था जो भी आपको शनिदेव को अर्पित करने। तो यहाँ से हमने शनि मंदिर के अंदर प्रवेश कर लिया है। अब हम जा रहे हैं यहाँ पर पूजा करने के लिए। और इस मंदिर की सबसे बड़ी जो खासियत है कि यहाँ पर आपको 9 ग्रहों के दर्शन आपको मिल जाएंगे। प्लस इसके साथ साथ आप यहाँ पर शनि चालीसा, हनुमान चालीसा, भैरव चालीसा और काली चालीसा भी आप यहाँ पढ़ सकते हैं। और यहाँ पर हनुमान जी का एक बहुत ही भव्य स्वरूप बनाया गया है। इसके बाद अब हम जा रहे हैं पूजा करने शनिदेव की, जो I think सबको पता होगा कि पीपल की पूजा करते हैं शनिवार वाले दिन। और काले तिल, चने, उड़द की दाल और ये सारी चीज़ें अब हम समर्पित करेंगे शनिदेव जी को। हाँ, एक चीज़ और, जब भी आप पूजा करते हैं या शनिदेव के मंदिर में जाते हैं, कहते हैं कि कभी भी कॉन्टिन्यूसली आपको शनिदेव की आंखों की तरफ नहीं देखना चाहिए। जब भी आप पूजा करो तो हमेशा सिर्फ आपका ध्यान उनके चरणों के तरफ ही होना चाहिए। और शनिदेव की पूजा के साथ साथ पीपल की पूजा का बहुत बड़ा महात्म्य है। अगर आप शनिदेव के मंदिर में जाते हो तो उसके बाद पीपल की पूजा करना भी बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि कहते हैं कि शनिवार के दिन उनका इस पेड़ पर वास होता है। क्या आप जानते हैं कि जहाँ भी शनि मंदिर होगा, जहाँ भी शनिदेव की प्रतिमा होगी, वहाँ पर हमेशा आपको शिवलिंग जरूर मिलेगा। वो पता है क्यों? वो इसलिए कि शनिदेव के जो आराध्य हैं, जो उनके गुरु हैं, वो है महादेव। तो महादेव की पूजा करना भी बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पर पूजा करने के बाद यहाँ पर सब मिलकर चालीसा पढ़ते हैं। और उसके बाद यहाँ पर आप 9 ग्रहों को देख सकते हो और 9 ग्रहों के साथ साथ आपको यहाँ पर भी 9 परिक्रमा लगानी है, जिससे आपके सारे 9 ग्रह शांत होते हैं। और एक चीज़ और कि यहाँ पर जब भी आप परिक्रमा लगाएं, इस मंदिर की मान्यता है कि आपके हाथ पीछे की तरफ फोल्ड होने चाहिए।
अब हम जा रहे हैं इस मंदिर के ऊपर वाले हिस्से पर, जहां पर आपको शनिदेव की बड़ी सी प्रतिमा आपको देखने को मिलेगी।
करुणा करो कष्ट हरो ज्ञान दो भगवन, भव में फंसे।
और शनि मंदिर के सामने एक और मंदिर है जो कि राधा कृष्ण मंदिर है। यहाँ पर आपको राधा कृष्ण भगवान की एक भव्य प्रतिमा आपको देखने को मिल जाएगी जो कि मनमोहक है और यहाँ आते ही आपको बहुत ही आनंद का अनुभव प्रतीत होगा। बाकी यहाँ पर आपको बांके बिहारी जी हैं और दुर्गा माता के दर्शन मिल जाएंगे। श्री राम जी अपने परिवार के साथ यहाँ पर हैं।
तो कैसा लगा दोस्तों आपको शनि मंदिर और उसके साथ में जो कान्हा जी का मंदिर था? I hope कि अच्छा लगा हो। हमने आपको एक हिडन प्लेस बताया द्वारका मोड़ का। तो अगर आप द्वारका मोड़ या इससे नियर बाय रहते हो तो और आपको इस जगह के बारे में नहीं पता तो हम बताने आए हैं इसके बारे में। और डेफिनेटली इस जगह पे जाना बहुत सुकून मिलता है। मीकू ने मुझे बोला था कि बैठते हैं 5 मिनट, मैंने इनसे बोला कि अभी और बैठो,
10 मिनट और
मतलब इतना मन हो जाता है ना शांत।
सुकून, अंदर से एक फीलिंग अलग आती है अगर आप एक धार्मिक जगह पे जाते हो ना, तो मतलब मेरे अकॉर्डिंग तो एक मंथ में एटलीस्ट वीक में वन टाइम तो आपको जाना चाहिए, बहुत सुकून मिलता है।
बाहर की जितनी भी प्रेशर लेके आप घूम रहे हो सब हल्का हो जाता है अंदर जाके। तो चलो अब ज़्यादा हम धार्मिक चीज़ें नहीं बताते आपको। अगर आपको vlog अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना और हम मिलते हैं आपसे अपने नेक्स्ट vlog में।